Hello everyone, welcome to Goldy's tasteful kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही यमी सी कचौरी। इस कप से हमने एक कप लिया है आटा, एक कप लिया है मैदा, एक चम्मच लिया है नमक और वन फोर्थ कप लिया है हमने घी। आप मोयन जो है उसका भी डाल सकते हैं, ऑयल का भी। तो पहले हम इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे। दोनों हाथ के बीच में मसल मसल के ना हमने इसको बहुत अच्छे से मसला, क्योंकि घी सर्दी है और हल्का सा जमा हुआ था। लेकिन दोनों हाथ में से अच्छे से अगर आप मसलेंगे ना तो थोड़ी देर में ये इस तरह से मुट्ठी बननी शुरू हो जाएगी। ना कम है ना ज़्यादा है, बिल्कुल परफेक्ट है। ठीक है, तो बहुत अच्छे से पहले सूखे ही ना दोनों हथेलियों के बीच में, दोनों के बीच में बहुत अच्छे से मसलें ताकि हर चीज़ परफेक्ट मिक्स हो जाए। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना इसका सॉफ्ट डो लगाएंगे। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए मैं आटा लगा के आपसे मिलती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट आटा है। तो इसको हम लगा के ढक के रख देंगे थोड़ी देर एक बाउल में, 10 से 15 मिनट। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने ना आधा चम्मच ऑयल डाल के एक इंच अदरक, एक हरी मिर्च और मटर को ना, एक कप मटर को ऐसे सौते कर लिया है। मतलब ये थोड़ा सा ऐसे गल गया है, है ना, थोड़ा गल गया है, ज़्यादा नहीं, हल्का सा हम इसे फ्राई कर लिया है और इसको ठंडा कर दिया है। तो इसलिए मैंने वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो ना, ऐसे दिखाने के लिए आपको आ, किया है। और अब हम इसको दरदरा पीस लेंगे मिक्सी में। और ये देखिए इस तरह से बिना पानी डाले ना ये दरदरा ऐसे हम इसको पीस लेंगे। हरी मिर्च भी इसमें पिस गई है और फ्रेश मटर लिए हैं मैंने, फ्रोज़न नहीं लिए हैं, आजकल फ्रेश मटर आ रहे हैं। इस तरह से दरदरा ही पिस जाएगा, देखिए इस तरह से। तो हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। ये देखिए है ना बढ़िया। तो इस टाइप से ना ये पेस्ट नहीं बनेगा इसका, जब आप ऐसे भून लेंगे और ठंडा कर लेंगे ना, पेस्ट नहीं बनेगा। अब ये देखिए कुछ मसाले हैं, तो जैसे जैसे हम डालते जाएंगे आपको बताते जाएंगे। सबसे पहले पैन में हमने एक चम्मच घी डाल दिया है। इंग्रेडिएंट्स में ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिख दूंगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। अब हम डालेंगे इसमें जीरा, आधा चम्मच जीरा डाल रही हूं मैं। इसको भून लेंगे जीरे को। और इसके साथ ही मैं इसमें टू पिंच हींग डालूंगी। इसमें ना हींग की खुशबू बहुत ही बढ़िया आती है, तो हींग जरूर डालिए। साथ ही साथ हम सारे ये मसाले डाल देंगे इसमें। देखिए मैंने काला नमक लिया है, सफ़ेद नमक लिया है, जीरा पाउडर है, गैस को बिल्कुल धीमा रखेंगे, धनिया पाउडर है, हल्दी है तो ये सब ना मैं आपको लिख दूँगी कि मैंने कितना कितना डाला है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक करें। ये देखिए कुछ ही सेकंड्स में ना ये खुशबू आनी शुरू हो जाती है। उस समय में हमें इसमें बेसन डालना है दो टेबलस्पून, हल्का सा भूनते हुए। और बेसन को भी हमें साथ साथ भूनना है, बिल्कुल धीमी आंच पे बहुत अच्छे से ये भूनना है बेसन, ठीक है ना। काले नमक की खुशबू, धनिया पाउडर की खुशबू, जीरा पाउडर की खुशबू बहुत बहुत अच्छी है। टाइम कम लगे ना, इसलिए मैंने आपको बहुत देर इंग्रेडिएंट्स नहीं बताए हैं। तो इसको हम अच्छे से भून लेंगे, थोड़ा सा टाइम लगाएँगे, पेशेंस से भूनेंगे। ये देखिए बेसन ना आप छान के डालिएगा, क्योंकि मैंने बेसन ऐसे ही काफ़ी देर से कटोरी में रखा था तो उसको मुझे मिक्स करने में टाइम लगा। तो छान के डालेंगे ना तो बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा और डलियाँ डलियाँ नहीं दिखेंगी। तो ये ऑलमोस्ट हमारा भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे मटर और टेस्ट करके देख लें, बेसन कच्चा नहीं रहना चाहिए। अब हम इसमें एक कप के करीब ये जो हमने मटर क्रश करके भून के रखा है वो लिया है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसके अंदर, मसाले के अंदर, बेसन और इसके अंदर। बेसन हमने खा के देखा बहुत ही बढ़िया था, काले नमक की खुशबू बहुत अच्छी आ रही थी। तो इसे भी हम, क्योंकि मटर हमारा पका हुआ है तो बहुत ऐसा टाइम नहीं लगेगा, बट फिर भी हम इसको थोड़ा सा ड्राई करेंगे। हैवी बॉटम पैन में आप भूनिएगा ताकि कोई चीज़ जले ना, ठीक है। तो इस तरह से देखिए आप ये ऐसे बनने लग जाएगा, है ना। और इसमें हम क्या करेंगे, अब हम फाइनली नमक वगैरह चेक करेंगे जब हमारी ये भुन जाएगी अच्छे से मटर की फिर मसाला। इसमें ना सौंफ का पाउडर भी ऐड करना बहुत ज़रूरी है, तो ये भी बहुत अच्छी खुशबू देता है। बीच में ही हम इसको ऐड कर रहे हैं। आप सौंफ का पाउडर ना गरम तेल में ही ऐड कीजिएगा, मैं भूल गई। और अब इसे तीन से चार मिनट हो गई है, गैस को ऑफ करते हैं। और आपको मैं यहाँ दिखाऊं, हल्का गरम है ये, इस तरह से ना इसकी गोलियां बन जाएंगी जो हमें भरने के लिए चाहिए। तो ये मुट्ठी बन रही है, बिल्कुल अच्छे से गल गया है ना। ये देखिए इस तरह से हमने नींबू के आकार के ना बराबर गोली बना के रख ली है। ये देखिए मैंने एक ट्राई करके भी देखी है, ये आटा हमारा स्मूथ हो गया है। अब हम इसमें से लोई तोड़ लेंगे, जितनी बड़ी आपको बनानी है कचौरी। बहुत सख्त नहीं है हमारा आटा।
और हल्का सा इसमें ऑयल लगा के ना हम इसको ऐसे कटोरी नुमा शेप में करेंगे। और इसमें जो हमने ये बॉल्स बना के रखी है ना, इसको ऐसे करके अंगूठे से प्रेस करेंगे, नीचे दबाएँगे और ऊपर से ऐसे करते जाएँगे। जैसे हम पराठे की फिलिंग करते हैं वो अलग होता है, बट ये इसी तरह से, और ये गोलियाँ बनाने से ना इक्वल फीलिंग आपकी हो जाती है। और सारा ऐसे थोड़ा ऐसे बराबर में करके ऊपर ले आएँगे, ठीक है। इसको थोड़ा सा ऐसे ट्विस्ट करके जो एक्स्ट्रा आटा है ना उसको निकाल देंगे इस तरीके से, ठीक है। ये गोल बन गया। इसके बाद आप ना इसको इस तरह से हथेली, बेलने की भी जरूरत नहीं है, हथेली से ही आप ऐसे इसको प्रेस करेंगे। तो इस तरह से हम सारी कचौरियां बना के रख लेंगे। ये देखिए, और मैंने यहाँ ना एक तलने के लिए रखी है, पहले आ, करके देखी है, बहुत देर तक इसको तलना पड़ता है। आप देखिए कितनी खस्ता ये कचौरी बनकर तैयार है, है ना। तो इसी तरह से हम सारी कचौरियां बना लेंगे। एक और मैं आपको दिखाती हूँ। ऐसे लोई तोड़ेंगे, इसके अंदर इस तरह से ये बॉल उठा के भरेंगे और इसको चारों तरफ से ऐसे प्रेस करते हुए, बीच में से प्रेस करते हुए चारों तरफ से ऐसे पतला करते जाएँगे और इसको ऐसे बढ़ा बंद करेंगे, है ना। खींच के थोड़ा सा बंद कर देंगे। जो एक्स्ट्रा आटा है उसको हम निकाल देंगे, ऐसे ट्विस्ट करके एक्स्ट्रा आटा निकाल देंगे। पहले हम सारे इस तरह से करके रख लेंगे और ये देखिए अच्छे से पैक हो जाए तब तब हम इसको ऐसे हाथ से, आप चाहें तो बेलन से कर सकते हैं, बट आटा सॉफ्ट ही होता है तो आप इस तरह से हाथ से इसको दबा दें और ये बस हमारी कचौरी तैयार है। तो इसको फ्राई करते हैं। दो हमने ऑलरेडी डाली हैं और बहुत तेल जो है ना पहले गरम करके, और बस बहुत ज़्यादा नहीं करना है, गरम करके इसको उतना ही गरम रखें बस जैसे डालते ही ये इस तरह से बुलबुले आए तो अपने आप ये धीमी गैस में पकती रहती हैं। पाँच से सात मिनट आराम से लगेंगी और जब तक हम टच नहीं करेंगे, जब तक ये थोड़ी सी अपने आप, जब तक हम टच नहीं करेंगे जब तक ये अपने आप ऊपर नहीं आ जाएँगी, एक तरफ से हमें पता नहीं लग जाएगा कलर क्या है। बिल्कुल स्लो फ्लेम पर हम इसी तरह से सारी कचौरियां बना लेंगे। अब आप देख सकते हैं इसमें कुछ कचौरियां ऊपर आने लगी हैं फूल के। देखिए जो पहले से डली हुई है ना, ये ऊपर आने लगी हैं। तो इस तरह से कितनी धीमी फ्लेम है, बहुत जल्दी आपको नहीं करना है, बस आराम से इनको पकने दीजिए।
ये देखिए, मैं फिर आपको दिखा दूँ, जो हमने सबसे लास्ट में डाली है वो नीचे डूबी हुई है और बाकी अपने आप फूल के ना ऊपर आ गई हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये क्रिस्पी होके सिक रही हैं। जब उधर से ब्राउन हो जाएँगी ना, मैं एक बार वैसे ही पलट लेती हूँ ये दिखाने के लिए आपको। इतनी मंदी आंच पे और काफी टाइम हो गया है, पाँच छः मिनट हो गई हैं, फिर भी हमने इनको रखा है ताकि ये क्रिस्पी हो जाए। और अभी भी इधर से बहुत लाल नहीं है तो बहुत जल्दी आपको नहीं करनी है। ये देखिए कैसे फूल गई हैं, ऊपर आ गई हैं कचौरी। और धीरे से हम इसको पलटेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, एक सा, है ना। इधर से एक बार और हो जाएगा, फिर हम इनको लगातार थोड़ा-थोड़ा हिलाते हुए पलटेंगे। बहुत ही बढ़िया बनी है। जब आप मेहनत करें और रिजल्ट ऐसा आए ना तो बहुत खुशी होती है। ये थोड़ी बाद में डाली हुई है तो ये भी बहुत अच्छे से हो जाएँगी। चार हमने ये बना के और रख ली हैं, एक हमने पहले ट्राई कर ली थी, ठीक है ना। तो ये टोटल बारह के करीब बन गई हैं। तो फिर सीखने का इंतजार करते हैं, पेशेंस रखेंगे तो टेस्ट बहुत अच्छा मिलेगा। अब देखिए जैसे जैसे ये लाल होती जाएँगी ना, जो जो कचौरी लाल हो जाएगी हम उसको ऐसे निकाल लेंगे। देखिए बहुत ही बढ़िया है। और अब हम इनकी प्लेटिंग करते हैं। और देखिए मैं कट करके बताऊं इसको, बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी एकदम। ये देखिए है ना मज़ेदार। तो इतनी फीलिंग के साथ बनानी है ऐसी कचौरी, तो आप ये मेथड अपनाइए। और ये देखिए क्रिस्पी कचौरी बनकर तैयार हैं, बहुत ही अच्छी बनी है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हरी चटनी के साथ खाइए, इमली की चटनी के साथ खाइए, ज़रूर बनाइए मटर की कचौरी इस विंटर में, आपको बहुत बहुत अच्छी लगेंगी। Thank you so much for watching my recipe.